My dear student, focus Ssc Railway पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आपको up police का practice set कराने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब कोई नई वीडियो डाली जाए तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो चलिए आज हम math का practice set नंबर एक हल करने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहें। तो आज का मेरा पहला क्वेश्चन क्या कहता है तो देखते हैं। तो आज का जो मेरा पहला क्वेश्चन है वो दिया है अंडर रूट दो एक है। तो अंडर रूट दो एक क्या है आपको ये बताना है। तो अंडर रूट दो एक क्या होती है, एक अपरिमेय संख्या होती है। अंडर रूट दो क्या होती है, एक अपरिमेय संख्या होती है। तो यहाँ पर चलिएगा कुछ बातें समझ लेते हैं। यानी अगर कोई संख्या अंडर रूट में वर्गमूल बना रही है, जैसे अंडर रूट फोर दिया है, तो फोर किसका वर्गमूल होता है, दो का होता है। तो ये संख्या एक कैसी है, ये संख्या एक परिमेय होती है। ये संख्या कैसी होती है, ये संख्या परिमेय होती है। और कोई संख्या दी हो, जैसे यहाँ पर दिया है सिक्सटीन, ये किसका वर्गमूल होता है, ये चार का होता है। ये भी संख्या क्या आपकी है, ये भी संख्या आपकी परिमेय संख्या है। अगर यहाँ पर दिया जाए अंडर रूट तीन, ये संख्या आपकी है क्या, अपरिमेय संख्या है। क्या है, अपरिमेय संख्या है, क्योंकि इसको हम रूट से बाहर नहीं निकाल सकते, इसलिए क्या हो जाएगी, एक अपरिमेय संख्या हो जाएगी। अगर क्वेश्चन पूछा जाए पाई एक कैसी संख्या होती है, पाई एक अपरिमेय संख्या होती है। पाई कैसी होती है, एक अपरिमेय संख्या होती है। कैसी होती है, अपरिमेय संख्या होती है। और पाई का मान कितना होता है, बाईस बटे सात। और बाईस बटे सात कैसी संख्या होती है, तो बाईस बटे सात संख्या होती है परिमेय संख्या। कैसी होती है, परिमेय संख्या होती है। आगे बढ़ते हैं। अगर यहाँ पर दिया जाए zero point three eight nine six dot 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 infinite, यदि पॉइंट के बाद नंबर अलग अलग आए और संख्या अनंत तक जा रही हो तो वो भी संख्या एक अपरिमेय संख्या कहलाती है। क्या कहलाती है, अपरिमेय संख्या कहलाती है, यानी जिसको हम अशांत संख्या बोल सकते हैं, यानी नंबर रुके ना। और आगे की बात करें तो अगर दिया जाए zero point six nine eight, ये संख्या आपकी कहलाएगी परिमेय संख्या। क्या कहलाएगी? परिमेय संख्या कहलाएगी, क्योंकि ये नंबर एक निश्चित सीमा के बाद रुक गया, जिसको हम शांत बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? शांत बोल सकते हैं। और दिया जाए zero point three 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 dot dot dot, ये संख्या क्या होती है? ये संख्या अपवाद होती है। यदि पॉइंट के बाद कोई नंबर बार बार रिपीट कर रहा है तो वो संख्या कहलाती है आपकी क्या? वो संख्या कहलाती है परिमेय संख्या। वो संख्या क्या कहलाएगी आपकी? परिमेय संख्या कहलाएगी। क्यों कहलाएगी? चलो कुछ पॉइंटों को नोट करते हैं। अगर आपको दिया जाए जीरो पॉइंट पी पर बार, तो इसको लिख सकते हैं हम पी बटे नौ। अगर दिया जाए जीरो पॉइंट पी क्यू पर बार, तो पी क्यू बटे नाइन नाइन, यानी जितनी संख्याओं पर बार बटे में उतनी क्या आ जाते हैं, नाइन आ जाते हैं। तो पी क्यू आर बटे ट्रिपल नाइन। तो ये प्रोसेस चलती है। तो यहाँ पर अगर दिया जाए जीरो पॉइंट सिक्स पर बार, तो इसको कन्वर्ट कैसे करेंगे हम? तो यहाँ पर एक संख्या पर बार दिया तो कितना आ गया नाइन, तीन से डिवाइड कर देंगे, तीन दूनी छः, तीन तिरका नौ, तो जो दो बटा तीन है ये क्या आपकी आई है, ये परिमेय संख्या कहलाएगी। ये क्या कहलाएगी? परिमेय संख्या कहलाएगी। इसीलिए यदि कोई नंबर पॉइंट के बार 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 रिपीट कर रहा है तो वो क्या कहलाती है, वो परिमेय संख्या कहलाती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है under root seven, under root seven, under root seven कितनी बार दिया है? इसको काउंट पहले करते हैं कितनी बार दिया। तो one two three four five six, यानी सिक्स बार दिया है। तो ये है क्या आपका? ये आपका है स्क्वायर रूट, यानी टू की पावर लगाते हैं सिक्स। अगर यहाँ पर क्यूब रूट लगा होता तो यहाँ पर लिखते थ्री पर पावर सिक्स और उसमें से एक माइनस कर देंगे। कितना करेंगे? एक माइनस। और यही प्रोसेस आपको कहाँ पर करनी है? इसके बटे में करनी है। यानी टू का मल्टीप्लाई कितनी बार? सिक्स बार। टू का मल्टीप्लाई आपको करना है सिक्स बार।
दो दो चार, इसका मल्टीप्लाई करेंगे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दूनी चौंसठ। तो यानी ये आपका आ गया चौंसठ माइनस एक और बटे में भी चौंसठ। तो जो आपका आंसर निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, यानी निकल के आएगा सेवन की पावर तिरसठ बटे चौंसठ आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सेवन की पावर तिरसठ बटे चौंसठ, आपका आंसर ये हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं क्या दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम दिया है, इसका आप आंसर बता सकते हैं। इसको भी काउंट करेंगे same, one two three four five six, same दिया है, यानी बारह की power six minus one upon sorry यहाँ पर टू की power six minus one upon two की पावर सिक्स, टू की पावर सिक्स। तो यहाँ से जो आंसर निकल के आएगा क्या निकल के आएगा, बारह की पावर, इसको मल्टीप्लाई गई चौंसठ, चौंसठ में से एक चला जाएगा यानी तिरसठ, और इसके अपॉन में कितना आएगा चौंसठ, यानी बारह की पावर तिरसठ बटे चौंसठ, यानी option number D is the right answer. Next question देखते हैं क्या दिया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब भी इस टाइप का सवाल दिया जाए तो उसके करते हैं फैक्टर। क्या करेंगे, फैक्टर करते हैं, और फैक्टर ऐसे करने हैं आपको जो उनका डिफरेंस है वो एक आना चाहिए। तो यानी बयालीस के फैक्टर ऐसे करना है, डिफरेंस इसका कितना आना चाहिए, एक आना चाहिए। तो उसके फैक्टर करते हैं क्या आएगा, तो यानी बयालीस के फैक्टर करो ऐसे कि जो उसका डिफरेंस है वो कितना है, एक आए। तो यानी सात छीन कितना होता है, बयालीस, इसका डिफरेंस कितना आया एक, इसका डिफरेंस कितना आया एक। तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, यदि यहाँ पर माइनस का साइन दिया है, माइनस का साइन, तो छोटी वाली संख्या वाला आंसर हो जाता है, और यदि प्लस का दिया है तो बड़ा वाला आंसर हो जाता है। यानी यहाँ पर जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, six is the right answer. चलो समझते हैं। अगर आपको दिया जाए अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट बारह प्लस डॉट डॉट इन्फिनिटी। तो यानी इसके क्या करेंगे, फैक्टर करो ऐसे कि डिफरेंस आए एक, तो यानी चार तिया बारह। वहाँ पर क्या चल रहा था, वहाँ पर चल रहा था माइनस का साइन, यहाँ पर चल रहा है प्लस का साइन। यदि प्लस का साइन चले तो बड़ा वाला आंसर हो जाता है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। और यदि माइनस का साइन चले तो छोटा वाला आंसर हो जाता है। आशा करते हैं ये बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा क्या दे रखा है, तो मेरा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में इसको हल करते हैं। यहाँ पर देखो इसका एलसीएम आएगा तीन और क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा आपका कितना, तीन माइनस वन अपॉन में थ्री। यही प्रोसेस चलेगी आपकी। तो यानी तीन में से एक जाएगा, कितना बचेगा आपका, दो बटा तीन इंटू, यहाँ भी चार में से एक जाएगा यानी तीन बटे चार इंटू, यहाँ भी पाँच में से एक जाएगा चार बटे पाँच डॉट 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 डॉट। यहाँ पर जब आएंगे सौ में से एक जाएगा यानी निन्यानवे बटा सौ, कितना आएगा, निन्यानवे बटा सौ। अब यहाँ देखेंगे तीन से तीन कैंसिल, तीन से तीन कैंसिल, चार से चार कैंसिल, पाँच से पाँच कैंसिल, निन्यानवे से निन्यानवे कैंसिल। आपका यहाँ पर बचा क्या, दो बटा सौ, दो बटा सौ, और डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा एक बटे पचास। तो देखते हैं एक बटे पचास किसमें दिया, option number C is the right answer. Next question की ओर बढ़ते हैं। तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया एक बटा दो प्लस एक बटा छः प्लस एक बटे बारह प्लस एक बटा बीस प्लस एक बटा तीस प्लस एक बटे बयालीस प्लस एक बटा छप्पन प्लस एक बटे बहत्तर। तो इनके भी हमको करने होते हैं फैक्टर, जो उनका डिफरेंस है वो एक आना चाहिए। कितना आना चाहिए, एक आना चाहिए। चलो इसके फैक्टर कर दें। तो यानी एक बटा दो।
एक बटा के दो के फैक्टर करेंगे तो दो एकम दो प्लस अगर यहाँ पर एक बटा छः के फैक्टर करेंगे तो दो तीन छः, यानी इनका डिफरेंस एक ही रहना चाहिए, प्लस एक बटे बारह, इसका फैक्टर करेंगे तीन इंटू चार। इसी प्रोसेस से चलते जाएंगे, फिर करेंगे बहत्तर का, कितने का करेंगे, बहत्तर का फैक्टर आपको फिर करना है, यानी बहत्तर का जब फैक्टर करेंगे तो यानी आएगा आठ नीम बहत्तर, इसका भी डिफरेंस कितना आया, एक। तो मेरी सिंपल सी ट्रिक क्या कहती है, जब इनके फैक्टर कर लेंगे यानी पहली वाली संख्या का फैक्टर और लास्ट वाली संख्या का फैक्टर, यानी इसका फैक्टर आठ इंटू नौ और पहली वाली संख्या का फैक्टर एक इंटू दो, इन दोनों का फैक्टर करके इसका पहला डिजिट और इसका लास्ट वाला डिजिट का डिफरेंस वही आपका क्या होता है, आंसर होता है। कैसे चलते देखते करते, यानी एक इसके बटे में एक लिख लेंगे माइनस एक बटे नौ, तो उनको माइनस करेंगे, ये इधर जाएगा यानी नौ माइनस एक, एलसीएम आपका नौ, तो आंसर निकल के आएगा आठ बटे नौ। तो ये आपका क्या होगा, यही आपका करेक्ट, यानी option number C is the right answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि एक अधिकारी के वेतन में बीस प्रतिशत की वृद्धि की गई, इसे उसके पहले वेतन के समतुल्य लाने के लिए कितने प्रतिशत कम करना पड़ेगा। तो ऐसे सवालों में क्या करते हैं, जो प्रतिशत दिया है इसको भिन्न में कन्वर्ट कर लेते हैं। और भिन्न में कैसे बदलते हैं, देखो प्रतिशत का मतलब क्या होता है सौ, तो प्रतिशत का साइन हटाएंगे बटे में आता है सौ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी एक बटे पाँच, कितना आएगा, एक बटे पाँच आएगा। तो यानी जो आपका यहाँ पर बीस प्रतिशत की जो फ्रैक्शन वैल्यू है वो कितनी है, एक बटे पाँच हो जाएगी। बीस प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे पाँच। तो यहाँ पर बोला कि एक अधिकारी के वेतन में बीस प्रतिशत की वृद्धि की गई, तो जब भी वृद्धि की जाए या फिर कमी की जाए वो हमेशा बटे में ही करनी पड़ती है। तो यहाँ पर वृद्धि की बात की आपको कहाँ पर करनी है, इसके बटे में, यानी एक बटे छः। क्या आएगा, एक बटे छः। और मुझे इसे बनाना है प्रतिशत को कर देंगे सौ का गुणा, कितने का कर देंगे, सौ का गुणा। तो ये आपका हो गया सौ बटे छः। इसको डिवाइड करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो ये आपका हो गया पचास बटे तीन। पचास बटे तीन का मतलब क्या हो जाता है, पचास बटे तीन का मतलब हो गया सोलह सही दो बटा तीन is the right answer. Next question देखते हैं क्या दिया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन सेम ही दिया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन सेम ही दिया, बोला है कि एक कर्मचारी के मजदूरी में बीस प्रतिशत की कटौती की गई, यदि उसकी मजदूरी को पुनः पहले की मजदूरी के बराबर लाना तो उसकी में कितनी वृद्धि करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर अब की बार क्या की गई, कमी। वहाँ पर वृद्धि की बात कर रहा था, यहाँ पर कमी की बात। फ्रैक्शन वैल्यू एक बट्टे पाँच, हमने क्या बोला, कमी हो या वृद्धि बटे में ही करते, तो कमी होगी एक बटे चार मल्टीप्लाई सौ का, डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, पच्चीस चौके सौ, यानी पच्चीस प्रतिशत। Option number B is the right answer. Next question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है मेरा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रखा है। दिया एक स्कूल के मैदान की लंबाई का उसकी चौड़ाई से अनुपात पाँच अनुपात दो, यदि चौड़ाई चार मीटर है तो लंबाई ज्ञात कीजिए। यानी यहाँ पर इसकी चौड़ाई दे रखी है, कितनी चौड़ाई दे रखी है, चालीस मीटर, यानी दो बराबर चालीस, तो एक बराबर कितना हो जाएगा, एक बराबर हो गया आपका बीस, तो पाँच बराबर, तो पाँच बराबर सौ, पाँच बराबर सौ। Option number B is the right answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि चार सौ नींबुओं, चार सौ नींबुओं का लागत मूल्य तीन सौ बीस नींबुओं के बिक्री मूल्य के बराबर है तथा अनुसार उन पर लाभ का प्रतिशत कितना है। यानी चार सौ लागत मूल्य यानी सीपी बराबर है तीन सौ बीस एसपी यानी विक्रय मूल्य के। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, चार से डिवाइड कर दो, चार आठ बत्तीस, यहाँ डिवाइड करेंगे चार एकम चार बराबर एसपी, फिर दो, दो से डिवाइड कर दो यानी हो गया फाइव सी पी बराबर फोर एस पी, कितना फोर एस पी। तो यानी यहाँ पर हो गया सी पी बटे एस पी बराबर चार बटे पाँच, कितना बड़ा एक, सी पी जैसा कोई नहीं तो सी पी आएगा बटे में, मल्टीप्लाई सौ का, कितने का सौ का, डिवाइड करेंगे यानी आ गया पच्चीस प्रतिशत, कितना आया पच्चीस प्रतिशत, यानी option number C is the right answer. तो आशा करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिए, क्योंकि जब कोई नई वीडियो डाली जाए तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके।